हेलो गाइस, आज की इस लेक्चर में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे important properties of bricks. Bricks का कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज होता है जो कि उस पर डिपेंड करता है और bricks का क्वालिटी डिपेंड करता है और स्टैंडर्ड टाइप ऑफ bricks क्या होता है उसकी क्वालिटी पर ही डिपेंड करता है। तो इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज जो कि एग्जामिनेशंस के व्यू से भी, चाहे कम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस हो या सेमेस्टर एग्जामिनेशंस हो, उनके व्यू से ये क्वेश्चंस या वाइवा एग्जामिनेशंस या किसी भी कंपनी में या कहीं पर भी इंटरव्यू देने जाते हैं तो ये सारे क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि जो प्रॉपर्टीज होता है bricks का वो क्या होता है, स्ट्रेंथ होता है उसका, स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है और साइज ऑफ bricks होता है और इसका कितना रिक्वायरमेंट होता है bricks का। अगर हम लोग इसका डायमेंशन के अकॉर्डिंग देखें तो एक मीटर क्यूब में कितना रिक्वायरमेंट होता है bricks का। तो ये सब इसका क्या है, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है bricks का। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ या क्रशिंग स्ट्रेंथ क्या होता है। मीन्स हम लोग इसमें मिनिमम देखेंगे कि अगर कोई First class brick या स्टैंडर्ड क्लास ऑफ bricks है तो उसमें कितना प्रेशर लगाएंगे, कितना लोड लगाएंगे हम लोग जो कि वो bricks क्या है टूट जाए, मीन्स क्रश हो जाए और फट जाए। तो मिनिमम क्रशिंग स्ट्रेंथ जो होना चाहिए या कम मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो First class brick या स्टैंडर्ड bricks जो रहता है उसके लिए 10.5 मेगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होना चाहिए। तो जैसे अगर ये bricks है और इस पे हम लोग कम से कम कितना लोड लगाएं ताकि ये bricks क्रैक कर जाए, टूट जाए और क्रश हो जाए, तो ये मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ या क्रशिंग स्ट्रेंथ होता है। तो मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितना होता है bricks का, जो कि bricks को तोड़ देता है, क्रश कर देता है, वो 10.5 मेगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। इसके बाद अगर मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम तो आप जितना लगा सकते हैं, इसमें जितना लोड लगाएंगे उतना ये क्रश होते चला जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है वो स्पेसिफिक ग्रेविटी है। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी bricks का कितना होना चाहिए, वो 2 होना चाहिए। Specific gravity of bricks is about 2। Next question क्या है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है वो है the number of bricks required for 1 cubic metre of brick masonry are 550। तो नंबर ऑफ bricks अगर 1 मीटर क्यूब में ब्रिक का रिक्वायरमेंट होता है तो वो 512 होता है। तो पाँच सौ बारह, पाँच सौ से 550 के बीच में इसका रिक्वायरमेंट होता है, क्योंकि कोई bricks ऐसा होता है जिसका साइज नाइनटीन इंटू नाइन इंटू फोर भी होता है, ये भी एक स्टैंडर्ड टाइप का भी bricks होता है। लेकिन कुछ bricks ऐसा होता है जिसका साइज नाइनटीन इंटू नाइन इंटू नाइन सेंटीमीटर डायमेंशन में होता है।
तो स्टैंडर्ड साइज ऑफ bricks जो होता है वो 19 centimetre into 19 centimetre into 9 centimetre होता है। तो ये सब इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ bricks है। तो उम्मीद है आपको सारा प्रॉपर्टीज समझ में आ गया होगा कि मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो होता है वो bricks का 10.5 मेगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है और स्पेसिफिक ग्रेविटी 2 होता है और requirement of bricks 1 metre cube में 500 टू 550 होता है। अगर 550 भी दिया है तो वो भी करेक्ट है कहीं पर, और अगर 500 भी दिया है तो वो भी करेक्ट है। तो स्टैंडर्ड साइज ऑफ bricks जो होता है वो 19 इंटू 19 इंटू 9 सेंटीमीटर होता है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लेक्चर में ही इतना है, फिर नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, तब तक।